Hello दोस्तों, आज मैंने नेटफ्लिक्स पर the witcher blood origin नाम का शो देखा। ये शो the Witcher की ओरिजिनल टाइमलाइन से 1200 साल पीछे के वक्त में सेट है। लास्ट ईयर the Witcher के सीजन टू के लास्ट एपिसोड के एंड में इसका हमने I guess दो मिनट का एक टीजर देखा था, जो मुझे काफी पसंद आया था। तो उस वक्त तो मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड था इस शो को लेकर, बट अनफॉर्चुनेटली ये शो हमें पूरी तरह से डिसअपॉइंट ही करता है, क्योंकि इस शो का होना ना होना कोई मतलब नहीं रखता। इस शो की बुनियाद एक जंग पर रखी हुई है जिसमें एल्व्स भी शामिल हैं और उन्हें उम्मीद दिलाने के लिए एक औरत जो अपने आप में एक मिस्ट्री है वो येस्कियर को कहानी सुनाती है पहले विचर की, जो कि एक एल्फ ही था। तो अब एक एल्फ विचर कैसे बना, क्यों बना, और उसके साथ ही साथ यही शो एंशिएंट एल्व्स सिविलाइजेशन को भी एक्सप्लोर करता है उनकी डैमेज से पहले। मुझे नहीं पता कि विचर के यूनिवर्स में यही शो क्या इंपॉर्टेंस रखता है, ऑल्दो इसका end credit scene directly connected है the Witcher के सीजन वन के फर्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से ही, जहां पर हमें पहली बार सीरी दिखाई पड़ी थी। और जिस तरह से इसे डायरेक्टली कनेक्ट किया गया है सीरी से, वो जबरदस्ती सा लगता है। I mean बिल्कुल भी कन्विंसिंग नहीं लगता, क्योंकि पिछली बार जब वो सीन हमने विचर के फर्स्ट सीजन के एपिसोड में देखा था तो वहां पर गेराल्ट ऑफ रिविया था, ना कि छोड़ो ये आप खुद ही देखना। तो हो सकता है कि इस शो के मेकर्स अब इसके बाद सीरी के कैरेक्टर में कुछ चेंजेस लाएं, दूसरी दुनिया और दानव का कुछ नया एंगल जोड़कर दिखाएं। खैर जो भी हो सीजन थ्री में पता चल ही जाएगा। बट अभी आते हैं इस शो पर, तो मुझे ये शो जरा भी पसंद नहीं आया। I mean start में तो मैं इससे बिल्कुल भी रिलेट नहीं कर पा रहा था। इसका फर्स्ट एपिसोड करीब पैंतीस चालीस मिनट का निकल गया और मैं इसमें बिल्कुल भी इन्वेस्ट नहीं हो पा रहा था। मैं इसे पूरी तरह से ही डिस्कनेक्टेड और डिस्ट्रैक्टेड ही फील कर रहा था। बट आधे पौने घंटे के बाद जब चीजें कुछ क्लियर होती हैं तब ये थोड़ा थोड़ा पल्ले पड़ता है और उसके बाद ही मैं इससे थोड़ा थोड़ा रिलेट कर पाया। और उसके पहले यहाँ पर जो भी चीजें हो रही थी उनमें से आधे से ज्यादा ये शो बाउंस ही कर रहा था। लेकिन जब ये प्रोग्रेस करता है तब थोड़ा थोड़ा समझ में आता है कि यहाँ पर शुरुआत में जो कुछ भी हो रहा था वो क्या था। और उसके बाद ही यही शो मुझे थोड़ा इंटरेस्टिंग और एंगेजिंग लगा। बट भाई यहाँ पर कुछ भी नहीं था। जैसा कि मैंने कहा, ये शो अभी के लिए तो जरा भी इंपॉर्टेंस नहीं रखता, फ्यूचर में जो होगा वो तो तभी देखेंगे। लेकिन फिलहाल यहाँ पर plot wise, screen play wise मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लगा और ये जरा भी इंटेंस, एक्साइटिंग, थ्रिलिंग और सस्पेंसफुल नहीं है। मतलब जो कुछ भी यही शो आपको देखने के लिए मजबूर कर पाए, आपको कोई भी क्यूरियोसिटी हो, ऐसा मुझे यहाँ पर कुछ भी देखने को नहीं मिला। पहले तो इसमें कनेक्ट कर पाने में बहुत परेशानी होती है और फिर ये बिल्कुल भी एक्साइटिंग नहीं है। प्लॉट वाइज यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं होता जिस वजह से हमारा इसे देखने का मन करे। और जो भी एक दो यहाँ पर ट्विस्ट एंड टर्न थे भी, उन्हें भी आप पहले ही गेस कर लोगे। और इस शो की सबसे बड़ी प्रॉब्लम मुझे ये लगी कि जिस वक्त में ये शो सेट है उसे यहाँ पर जरा भी एक्सप्लोर नहीं किया गया, जिस कारण यहाँ पर शो के स्टार्ट में सब कुछ ही आपके ऊपर से बाउंस होगा और मुझे बार बार रिवाइंड करके इसे दोबारा से देखना पड़ रहा था। और इसी वजह से एक घंटे का पहला एपिसोड देखने में मुझे करीब डेढ़ घंटा लगा, क्योंकि मुझे शो सिर्फ प्ले ही नहीं करना होता बट समझना भी होता है। और जब समझ में ना आए तो मैं पीछे करके दोबारा से देखता हूँ। तो प्लॉट वाइज तो ये हमें वैसे भी कुछ खास ऑफर नहीं कर पाता और यहाँ पर जो कुछ भी हुआ वो मुझे जरा सा भी अच्छा नहीं लगा। हालांकि यहाँ पर काफी अच्छे और बड़े एक्शन सीक्वेंसेस देखने को मिलते हैं जो आपको भी पसंद आ सकते हैं। एंड टू बी ऑनेस्ट, एक समय के बाद मैं इसे बस देखता ही जा रहा था। हालांकि मुझे इसमें ज्यादा इंटरेस्ट भी नहीं आ रहा था, लेकिन फिर भी मुझे देखना था तो बस देख रहा था।
यहाँ पर इस शो में जरा भी पोटेंशियल नहीं है। हम चीजों में इस शो की दुनिया में और कैरेक्टर्स में डीप में जा ही नहीं पाते, क्योंकि मैं समझता हूँ कि इसे अच्छे से प्रेजेंट और एग्जीक्यूट नहीं किया गया। इसकी दुनिया को अच्छे से एक्सप्लोर करना चाहिए था, तब I guess ये शो थोड़ा देखने लायक बन पाता एंड जब हमें थोड़ा थोड़ा मजा भी आता। फिलहाल तो यहाँ पर मुझे जरा भी पोटेंशियल नजर नहीं आया और इसका जो ट्रीटमेंट था वो भी अच्छा कहने जैसा नहीं था। इस शो को देखते टाइम ही आपको ऐसा फील होगा, ऐसे सवाल आपके मन में उठाएंगे कि इस शो को बनाया ही क्यों गया, क्या जरूरत थी इसे बनाने की, और कौन वो महान राइटर है जिसने इसे लिखा और जिसके मन में इस शो को लेकर आइडिया आया। शो का ड्रामा बहुत वाहियात है, मांस मसाला के नाम पर यहाँ कुछ भी नहीं था और इसे स्टार्ट करने के बाद आपका कहीं पर भी मन नहीं करेगा कि आप इसे आगे भी कंटिन्यू करें, क्योंकि जैसा कि मैंने कहा इसका प्लॉट घटिया है। और एक चीज मुझे समझ में नहीं आई वो ये है कि एल्व्स को अगर मोटिवेट करने के लिए वो औरत यास्कियर को कहानी सुनाती है तो क्या एल्व्स तब डिमोटिवेट नहीं होंगे जब वो उस विचर के अंत के बारे में जानेंगे? I guess इस बारे में तो इस शो के मेकर्स ने सोचा भी नहीं होगा। यार लोग कुछ भी बनाते हैं और नेटफ्लिक्स ने तो एक रिकॉर्ड बना दिया है वाहियात कंटेंट प्रोवाइड करने का, और इसीलिए मैंने पिछले दिनों नेटफ्लिक्स का बहुत सारा कंटेंट स्किप किया है, क्योंकि मुझे नेटफ्लिक्स के कंटेंट पर जरा भी भरोसा नहीं रहा। और क्योंकि विचर के सीजन थ्री को कंप्लीट करके हेनरी कैविल खुद भी इस प्रोजेक्ट से अलग हो गए हैं, तो हो सकता है कि मैं भी इसके सीजन फोर को स्किप ही कर दूं। और फिर ये भी हो सकता है कि नेटफ्लिक्स खुद ही सीजन फोर के बाद इसे कैंसिल कर दे। एंड शो का स्क्रीन प्ले बहुत ज्यादा वाहियात है, इसकी स्टोरी टेलिंग राइटिंग बहुत ज्यादा घटिया है, बट इस शो का वीएफएक्स और एक्शन मुझे बहुत पसंद आया और सिर्फ यही चीज मुझे यहाँ पर इस शो में अच्छी लगी। इसके अलावा मैं ये नहीं कह सकता कि मुझे जरा भी मजा आया इसे देखने में या फिर मैंने इसे जरा भी कहीं से भी इंजॉय किया हो। एंड एक्टर्स, तो भाई एक्टिंग के मामले में तो मुझे कोई भी यहाँ पर ज्यादा डिसअपॉइंट नहीं कर पाया। सोफी ब्राउन, लॉरेंस ओ फॉरेन और मिरेन मैक के साथ साथ यहाँ पर अन्य सभी का ही काम काफी अच्छा है, बट कैरेक्टर डेवलपमेंट पर यहाँ बहुत अच्छे से काम नहीं किया गया। मैं यहाँ पर किसी भी कैरेक्टर में बहुत अच्छे से इन्वेस्ट नहीं हो पाया और यहाँ इस पूरे शो में कुछ भी जरा सा भी इम्पैक्टफुल इफेक्टिव नहीं था। यह एक घटिया बेकार शो है जो हमें कुछ भी अच्छा ऑफर नहीं कर पाता, तो इस पर टाइम वेस्ट करना फिजूल है। मैं तो किसी को भी रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप इस शो को देखें, एटलीस्ट तब तक तो बिल्कुल भी ना देखें जब तक कि विचर की सीजन थ्री को समझने के लिए इसे देखना आवश्यक ना हो। तो अभी के लिए इसे स्किप ही कर देना चाहिए। So one point five stars, that's my rating for the Witcher Blood Origin. मैं चाहता हूं कि आप इस वीडियो पर रिएक्ट अवश्य करें, फिर चाहे आप लाइक करें या dislike, it's up to you. बाकी अगर आप लोगों ने ये मिनी series देखी है तो मुझे नीचे लिख कर बताना कि आप लोगों का इस पर क्या टेक है। And of course like share and subscribe भी करना चैनल को, वीडियो को। चलिए it's the moment for me to say tata.